तो लग रहा है इस साल का जो wrestlemania 39 का STAGE है वो एक्चुअल में फैंस उसको देख के कहने वाले हैं कि ये कुछ ज्यादा कमाल नहीं कर दिया WWE ने। So hello everyone and welcome back to new video. WrestleMania 39 SoFi stadium के अंदर होगा और लगातार सोफी स्टेडियम से जो रेसलमेनिया की वीडियोस या फिर कंस्ट्रक्शन की क्लिप्स आ रही हैं सामने, उसे देख के फैंस काफी एक्साइटेड है। लेकिन रिसेंट टाइम में जो एक और वीडियो एक और फोटो आई है सामने, I think उसके बाद तुम्हारी जो एक्साइटमेंट है वो रेसलमेनिया से ज्यादा उसके STAGE को लेकर हो जाएगी। और रिसेंट टाइम में सीना ने भी क्रश किया है जॉन सीना की कस्टम टाइटल को। प्लस बात करेंगे रेसलमेनिया के बाद के WWE के क्रिएटिव प्लान्स के बारे में, जिसको सुन के थोड़े शायद फैंस डिसअपॉइंट होंगे, और Randy Orton के पॉसिबल प्लान्स क्या होंगे अगर वो रेसलमेनिया में अपीयर होते हैं, और भी कुछ न्यूज एंड अपडेट्स इस वाली वीडियो के अंदर। So without wasting any time let's begin this video. लेकिन देखो पहले वीडियो को हम लोग शुरू करने वाले हैं the Viper well the apex predator the legend killer यानी कि Randy Orton के साथ में। अब Randy Orton का देखो सीन क्या है WWE कंपनी के अंदर। मैंने बताया था पहले जो ऑर्टन है एक तो वो रॉ आफ्टर रेसलमेनिया के अंदर आएंगे और वहां पर रिडल भी उनके साथ आएंगे, यानी कि कुल मिला के आर के ब्रो की जो रिटर्न है वो रॉ आफ्टर रेसलमेनिया के अंदर तो होने वाली है। लेकिन इससे पहले एक अपडेट आई सामने पीडब्ल्यू इनसाइडर की तरफ से, और पीडब्ल्यू इनसाइडर ने ये बात रिवील की, देखो भाई सीन कुछ इस तरीके से कंपनी के अंदर कि Randy Orton को WWE ने बुलाया लॉस एंजलिस में, यानी कि जहां रेसलमेनिया हो रहा है रेसलमेनिया वीकेंड के टाइम पे हमारे Randy Orton भी वहीं पर रहने वाले हैं। अब देखो साथ ही में एक और यहाँ पर न्यूज एंड अपडेट आई है सामने, वो ये कि पॉसिबली WWE करंटली डिस्कशन कर रही है कि किस तरीके से वो Randy Orton को रेसलमेनिया के अंदर यूज कर सकती है। मे बी प्लान्स के अंदर चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन यस शायद जो Randy Orton है वो आपको हल्के से इन एक्शन या फिर फिजिकल कॉन्फ्रंटेशन इन सभी के अंदर दिखाई देंगे। यानी कि कुल मिला के बात यह है कि वो रेसलमेनिया शो पर भी अपीयर होंगे ऑन टेलीविजन। अब देखो मेरा जहां तक एक आइडिया है कि Randy Orton may be just LA Knight के ऊपर अटैक कर सकते हैं। अब एलए नाइट की अगर बात नहीं आती तो बॉबी लैशली वाला तो सीन हम जानते हैं कि क्या चल रहा है उनका, तो शायद WWE ने वहां पर यूज कर सकती है। Let's see WWE ultimately क्या डिसाइड करते हैं, लेकिन हाँ भी फिलहाल हाई चांस है कि WWE Randy Orton को रेसलमेनिया के अंदर अब हमें यूज भी करती हुई नजर आएगी। अब चलो बढ़ते हैं पोस्ट रेसलमेनिया प्लान्स को लेकर रिसेंट टाइम में क्या कुछ पूरी न्यूज या फिर डिटेल आई है सामने। अब देखो बताया जा रहा है कि wrestlemania 39 के जो WWE के पास प्लान्स हैं वो तो चलो ऑलरेडी लॉक है कि WWE क्या कुछ करने वाली है, लेकिन पॉसिबली जो रिंग साइड न्यूज की तरफ से अपडेट आई है सामने उसके अकॉर्डिंग जो पोस्ट रेसलमेनिया के प्लान्स होने वाले हैं वो WWE ने डिसाइड ही नहीं किए हैं। यानी कि WWE को खुद भी आइडिया नहीं है कि उन्हें पोस्ट रेसलमेनिया के अंदर करना क्या है। हमने देखा कोडी रोड्स ने काफी सारी एंडिंग बताई थी मंडे नाइट रॉ के अंदर कि तुम्हें ब्लड लाइन छोड़ के चले जाएगी, पॉल हेमन छोड़ के चले जाएंगे। तो बताया जा रहा है करंटली WWE के पास में पूरे तरीके से एक आइडिया नहीं है कि क्या उन्हें रेसलमेनिया के बाद करना है, और इवन जो क्रिएटिव टीम है वो भी डार्क साइड के अंदर है कि क्या होगा WWE कंपनी के अंदर रेसलमेनिया के बाद। देखो पहले रेसलमेनिया निपट जाए तो पोस्ट रेसलमेनिया तो किसी न किसी तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू बिल्ड करने ही वाली है। अब चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार ये जुड़ी है करंट यूएस चैंपियन यानी कि eight town down Austin Theory के बारे में। अब थ्योरी को लेकर जो रिसेंट टाइम में अपडेट आई है सामने कुछ इस तरीके से है कि थ्योरी ने क्रश कर दिया जॉन सीना की कस्टम चैंपियनशिप को। अब देखो होता क्या रिसेंट टाइम में हमारे जो थ्योरी एक फोटो पोस्ट करते हुए नजर है जब वो डब्ल्यू डब्ल्यू बम्प वाले एपिसोड के ऊपर जाते हैं, वो जो उनका ट्वीट की फोटो है वो आप लोग देख पा रहे होगे। और यहाँ पर थ्योरी ने जो जॉन सीना की कस्टम स्पिनिंग यूएस टाइटल थी उसे क्रश करके रख दिया, उसके ऊपर लात वात रखी हुई है और एक तरह का डिसरिस्पेक्ट किया है हमारे जॉन सीना का और कह दिया भैया जॉन सीना से बेटर एटलीस्ट यूएस चैंपियन है रेसलमेनिया के अंदर। देखते क्या होता है जब थ्योरी और जॉन सीना का आमना सामना होता है, क्या सीना इस चीज का बदला उनसे ले पाएंगे। अब चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी से पहले सेकंड लास्ट अपडेट की तरफ। इस बार किंग ऑफ स्ट्रॉन्ग स्टाइल्स यानी कि शिंसुके नाकामुरा के बारे में जुड़ी है। अब जो नाकामुरा को लेकर रिसेंट टाइम में एक अपडेट आई है सामने, देखो कुछ इस तरीके से आई है कि नाकामुरा को डब्ल्यू डब्ल्यू ने आज से कुछ टाइम पहले ब्लॉक किया था कि वो बाहर किसी कंपनी के अंदर रेसल नहीं करेंगे, वो अलग बात है। लास्ट टाइम उन्होंने ग्रेट मुटो का फेस किया था उनके फाइनल मैच के अंदर, लेकिन रिसेंट टाइम में केजी मुटो, अब केजी मुटो भी एक्चुअल में जापान की ही रेसलर है, उन्होंने अपना एक इंटरव्यू दिया है और यहाँ पर बताते हैं कि रिसेंट टाइम में कंपीट करने वाले थे शिंसुके नाकामुरा का टोक्यो डोम के एक उनके मैच के अंदर, जो कि फाइनल है उनका एक मैच की तरीके से एडवर्टाइज किया जा रहा था। तो बताया जा रहा है टोक्यो डोम के अंदर उनका और नाकामुरा का मैच होता है, केजी मुटो वर्सेस नाकामुरा का मैच होता है, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू वालों ने इस चीज को अप्रूव नहीं किया और उन्होंने नाकामुरा को उनसे कंपीट नहीं करने दिया। इसलिए आखिर में जो टेत्सुया नाइटो है उन्होंने आके केजी मुटो कंपीट किया, वरना ओरिजिनल प्लान्स ये थे कि वो फेस करते नाकामुरा का, लेकिन जो डब्ल्यू डब्ल्यू वाले हैं, अब मैं यहाँ पे ब्लॉक वर्ड का यूज करूं, डब्ल्यू डब्ल्यू ने रिस्ट्रिक्ट कर दिया ऐसा कहूं नाकामुरा को, वरना नाकामुरा बाहर जाके भी कंपीट कर दे, because to be honest Nakamura की जो बुकिंग है वो बाहर ज्यादा बेटर होती है रादर देन डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर। होप करूंगा डब्ल्यू डब्ल्यू थोड़ी एक बार फिर से उनकी वैल्यू समझे और उन्हें सही से बुक करती हुई नजर आए। लेकिन चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ। इस बार wrestlemania 39 की स्टेज की कंस्ट्रक्शन, वीडियो क्लिप्स या फिर फोटोज के बारे में जुड़ी है। अब देखो रेसलमेनिया का स्टेज ऑलरेडी बहुत कमाल का है लिटरली। I mean जिस तरीके से पूरा स्टेडियम है डब्ल्यू डब्ल्यू मुझे लग रहा है एफर्ट्स पुट ओवर कर रही है। मैंने ऑलरेडी सुबह वाली वीडियो के अंदर भी अपनी फोटो या फिर वीडियो दिखाई थी किस तरीके से स्टेज बन रहा है, लेकिन रिसेंट टाइम में एक और वीडियो क्लिप और फोटो आई है सामने। पहले वीडियो क्लिप आप लोग देख पा रहे होगे, ये पूरा वेन्यू है किस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू कंस्ट्रक्शन चालू रख रही है और लिटरली मुझे लग रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू पूरे तरीके से स्टेज को ब्लू अप कर देगी। लेकिन एक और फोटो आई है सामने, दूसरी फोटो भी आप लोग देख पा रहे होगे। अब इस फोटो के अंदर एक्चुअल में कुछ कंस्ट्रक्शन या डेवलपमेंट दिखाई दे रही है। हम देख रहे हैं सेंटर में यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू कोई इसी टाइप का थ्री डी लोगो या फिर थ्री डी स्टेज बना रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा क्या है, लेकिन एटलीस्ट इतना देख के मैं सेटिस्फाई हूँ कि डब्ल्यू डब्ल्यू की जो क्रिएटिविटी है वो आपको Wrestlemania stage के अंदर डेफिनेटली दिखाई देने वाली है कि डब्ल्यू डब्ल्यू किस तरीके से अपना शो सेटअप कर रही है। और मुझे लग रहा है कि जो wrestlemania 39 का स्टेज है वो जो श्योरिटी देता हूँ कि फैंस को एक तरह का खुश करने वाला है या फिर उन्हें सरप्राइज करने वाला है। अब इस अर्ली फोटो को देख के आपके दिमाग में क्या आइडिया आ रहा है, मुझे लग रहा है थ्री डी स्टेज या फिर थ्री डी हॉलीवुड लोगो ऐसा कुछ डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ पर बनाने का ट्राई कर रही है। बाय the way आज की वाली वीडियो बस यहीं तक थी। अगर ये वाली वीडियो पसंद आई है फटाफट से इस वाली वीडियो को तो नीचे लाइक कर ही देना, लेकिन साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो चैनल को, बेल नोटिफिकेशन को करना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.